Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने डॉग की टाइम पे डिवॉर्मिंग करते हो मैं मानता हूं, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों कई बार ऐसा हो जाता है कि आप जब डिवॉर्मिंग करते हो अपने डॉग की, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाती, तो उसके पीछे बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। मैंने यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी videos डाली हैं उस टॉपिक के ऊपर, आप वहां से नॉलेज को गेट कर सकते हो। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों उनमें से एक ऐसा जो रीजन है वो रहता है worms का। यानी मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप अपने डॉग की डिवॉर्मिंग कर देते हो, लेकिन उसके बाद भी आपको अपने डॉग की फीकल के अंदर, फीसिस के अंदर या जो फीकल जो मैटर होता है उसके अंदर worms देखने को मिलते हैं, तो वो बेसिकली कौन से ऐसे worms है जो कि आपके डॉग की बॉडी के अंदर पाए जाते हैं, आज मैं आपको क्लैरिफाई करूंगा। बेसिक बेसिक जो बातें हैं उनके बारे में बताऊंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ही इस वीडियो को देखना, अदरवाइज आपके लिए बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं होने वाली, because मैं आज कुछ आपको टाइप्स बताऊंगा, ठीक है। और स्पेशली एक पॉइंट ये बता दूं, ये आपकी ना हेल्प बहुत करेंगे। अब हेल्प किस लिए करेंगे, जैसा कि मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है कि कई बार हम फीकल मैटर को हम घर पे एग्जामिनेशन करते हैं। जब हम उसका एग्जामिनेशन करेंगे तब हम उसके अंदर देख के पता लगा सकते हैं कि हाँ इसके अंदर इस टाइप का वोम है, और उसके बेस पे ही हमको एंटी जो हमारे पास डिवॉर्मिंग जो मेडिसिन होती है ना वो हमको देनी चाहिए। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम हमारी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा है common intestinal parasites in dog. Basically जो ये worms जो डॉग की बॉडी के अंदर पाए जाते हैं ये एक टाइप के पैरासाइट्स होते हैं। तो पहले नंबर पे है मेरे प्यारे दोस्तों टेप worm. अब ये जो टेप worm है, जैसा कि मैं यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ, आपको इजीली विजिबल भी हो रहा होगा, तो ये जो बेसिकली इस शेप का होता है ये है हमारा टेप worm. अब मैंने यहाँ पे लिखा है फाउंड इन। अब फाउंड इन का मतलब यानी कहाँ पे पाया जाता है, जो हमारे पार्क्स होते हैं, यानी जिसमें आपका डॉग को घुमाने आप लेके जाते हो, ठीक है, शेल्टर्स के अंदर और कैनल्स के अंदर ज़्यादातर मात्रा में ये जो worms हैं पाए जाते हैं। तो अगर आपके घर किसी कैनल के पास में है, पार्क्स के पास में है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा अवेयर रहना पड़ेगा, ठीक है। How do they get it, यानी इसका मतलब आपके डॉग की बॉडी के अंदर वो कैसे आएंगे। ईटिंग द इन्फेक्टेड होस्ट, अगर किसी इन्फेक्टेड होस्ट के फीकल मैटर में अगर ये प्रेजेंट है ये जो हमारा वोम, तो आपके डॉग की बॉडी के अंदर वो एंटर कर सकता है अगर आपका डॉग उसको खा ले तो। फ्लीज के थ्रू भी ये फैलता है, रैबिट के थ्रू भी, फिश भी और अदर भी इसके जो हमारे पास बोलते हैं ना कैरियर बोल सकते हैं हम इनको, ठीक है। तो बेसिकली अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर टेपवर्म है तो उसके अंदर आपको क्या सिम्टम देखने को मिलेगा, आपके डॉग को डायरिया हो जाएगा। डायरिया मतलब लूज मोशन, वेट लॉस हो जाएगा। वेट लॉस यानी बॉडी का बिल्कुल ही वजन कम हो जाना। वॉमिटिंग का मतलब क्या होता है, यानी उल्टी करना। तो बेसिकली अगर मैं इसके डायग्नोसिस के बारे में बताऊं तो जैसा कि मैंने बताया कि आपको फीकल एग्जामिनेशन करना पड़ेगा। फीकल एग्जामिनेशन में आपको इस तरह के worms नजर आएंगे, यानी बिल्कुल ऐसे ऐसे शेप के, या इस तरफ भी हो सकते हैं या ऐसे भी हो सकते हैं वो, लेकिन शेप ही ऐसी मिलेगी, तो वो एक टेप टेप worm होता है। लेकिन अब जानना चाहते हो कि इसका हम treatment क्या करें, तो आपको जो डिवॉर्मिंग जो मेडिसिन जो यूज करनी है उसके अंदर साल्ट होना चाहिए प्राजीक्वांटल।
प्राजिक्वांटल जैसा कि मैं आपको बताता है ना, एक इजी पेट नाम से आती है एक टैबलेट, ठीक है। तो आप eazypet Tablet का इस्तेमाल कर सकते हो, इसके अंदर प्राजिक्वांटल साल्ट है, यानी प्राजिक्वांटल साल्ट की कोई भी मेडिसिन हो आप उसका इस्तेमाल जरूर कर सकते हो इसके TREATMENT के लिए। सेकंड जो worm है वो है हुक worm. अब सबसे पहले तो इसकी आप शेप देख लो, शेप ही बड़ी कमाल की है, एक हुक टाइप की इसकी जो शेप रहने वाली है, इजीली आपको लर्न हो जाएगा। फाउंड इन यानी कहाँ पे, आउटडोर dogs, यानी जो दूसरे जो dogs होते हैं उनके पास भी पाया जाता है, वहां से ट्रांसमिट हो जाते हैं। How do they get it? Eating the parasite eggs, यानी जो पैरासाइट के एग्स अगर आपका डॉग खा ले उससे फैलता है, स्किन से भी फैलता है, आपके डॉग की अगर किसी दूसरे डॉग के Contact में आ रहा है वहां से फैलता है, पेनिट्रेशन हो सकती है स्किन से, and from the mom milk. जब आपकी फीमेल जो प्रेग्नेंट होती है, यानी जब क्या होता है अगर आपके फीमेल की बॉडी के अंदर ही ये worm पाया जा रहा है तो आपके जो मदर जो होती है उसका जो मिल्क है ना, अगर उसके अंदर भी ये पैरासाइट प्रेजेंट है तो आपके पपी के अंदर भी ये जा सकता है। इसका हम डायग्नोसिस कैसे करेंगे? फीकल फ्लोटेशन से, यानी फीकल के अंदर आपको फीकल मैटर के अंदर जो उसकी पोटी होती है, जो उसकी जो फीसिस होती है, उसके अंदर आपको ये मूवमेंट करते हुए नजर आएंगे। ओके, सिम्टम्स के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो ब्लैक टेरी एक स्टूल आपको नजर आएगा। कई बार ना बहुत से लोगों के क्वेश्चन आते थे कि सर मेरे डॉग का जो स्टूल है ना वो बहुत ही ज्यादा मात्रा में ना ब्लैक हो गया है, तो ब्लैक होने के पीछे भाई साहब ये रीजन है हुक worms, ठीक है। तो इसका जो मतलब है ब्लैक टेरी स्टूल, आपको ब्लैक कलर का स्टूल देखने को मिलेगा, साथ में एनीमा भी हो जाएगा। तो बेसिकली ये इसका सिम्टम रहने वाला है। इसका TREATMENT के लिए आपको ड्रोंटल प्लस मैंने मेडिसिन बताई थी, ड्रोंटल प्लस मैं बहुत सी videos के अंदर भी पहले डिस्कस कर चुका हूं, इसके अंदर मैं आपको बता रहा हूं, आप ड्रोंटल प्लस दे सकते हो, आपके डॉग को हुक worm से छुटकारा मिल जाएगा। आगे आता है हमारे पास राउंड worm. राउंड worm आप नाम से पता चल रहा होगा, जैसे राउंड के शेप के हैं, ऐसे घूमे हुए हैं ना, नीचे से देखो इसके ना एक घुंटी सी ऐसे मुड़ी हुई है। तो ये राउंड worm जो होता है ये बेसिकली आउटडोर dogs वहीं से एक ट्रांसमिट होता है हमारे डॉग की बॉडी के अंदर। How do they get it? आपके डॉग के अंदर कैसे आएगा? ईटिंग द पैरासाइट एग्स। जब वो पैरासाइट के एग्स को खा लेगा तो आपके डॉग की बॉडी के अंदर जो ये worm है वो एंटर कर जाएगा। सिम्टम क्या नजर आएंगे? वॉमिटिंग करेगा आपका जो डॉग, डायरिया भी होगा, इसमें कॉन्स्टिपेशन भी देखने को मिलेगी, जो कि मेन चीज रहने वाली है। डायग्नोसिस की बात की जाए तो इसमें सेम रहने वाली है फीकल फ्लोटेशन। अगर आपके डॉग की पोटी के अंदर अगर ऐसे कुछ worms आ रहे हैं, राउंड worms आ रहे हैं, तो आपको इजीली विजिबल हो जाएंगे, इजीली आप देख सकते हो। इसका TREATMENT के बारे में बताऊं, वही ड्रोंटल प्लस टैबलेट बेस्ट रहेगी, दोनों के लिए ड्रोंटल प्लस टैबलेट अच्छी रहेगी, एक तो हमारा हुकवर्म के लिए, साथ में हमारे राउंड worm के लिए। लास्ट है हमारा विप worm. सबसे पहले तो इसकी शेप देख लीजिए, अब यहां से घूम के एकदम से यहां से ना ऐसे ऐसे हो जाएगा ये, यानी कर्लिंग सा मूवमेंट बना लेगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा विप worm, एक टाइप का कीड़ा, okay, parasite found in the shelters, जो शेल्टर्स जो होते हैं वहां पे पाया जाता है बेसिकली, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं सिम्टम्स की, इसके अंदर ना कोई भी कोई स्पेसिफिक सिम्टम नजर नहीं आएगा, लेकिन ये पॉइंट देखो, यहां से ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, स्टूल विद म्यूकस और ब्लड, यानी जो स्टूल होगा, जो आपके जो पपी का जो भी फीसिस वगैरह आएगी जो डॉग की, उसके अंदर आपको म्यूकस नजर आएगा। कई बार बोलते हो ना सर म्यूकस बहुत ज्यादा आ रहा है, जो फीसी जो होती है ना, जो पोटी जो होती है डॉग की, उसके अंदर म्यूकस बहुत ज्यादा आ रहा है या ब्लड आ रहा है, तो बेसिकली उसके पीछे रीजन है हमारे ये विप वॉर्म, ठीक है, बड़े ही खतरनाक होते हैं भाई, ध्यान रखना। अगर मैं डायग्नोसिस के बारे में बताऊं, डायग्नोसिस इसका सेम रहेगा। आपको क्या करना है, सिर्फ आपके जो पपी की जो पोटी जो होती है उसको एक बार एग्जामिन करना है कि कहीं उसके अंदर किसी तरह का कोई वॉर्म तो प्रेजेंट नहीं है। अगर आपको ऐसा नजर आ रहा है कि स्टूल विद म्यूकस, यानी जो भी स्टूल आ रही है उसके अंदर कोई म्यूकस है, यानी चिपचिपा पदार्थ है या ब्लड है, तो हो सकता है कि विप वॉर्म हो। तो इमीडिएटली आपको अपने नियर बाय वेट से कॉन्टैक्ट करना है और अच्छी एक डिवॉर्मिंग टैबलेट लेनी है। और इसके treatment के लिए सबसे जो बेस्ट रहता है ना हमारे पास नॉर्मल treatment, यानी नॉर्मल treatment इसका मतलब क्या होता है, क्योंकि इसके अंदर ना ब्लड भी देखने को मिलेगा आपको, ब्लड देखने को मिलेगा। आपके डॉक्टर जो है वेटनरी सर्जन या वेटनरी असिस्टेंट क्यों ना हो, वो एक अच्छा एक treatment करेंगे अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स, जो आपके डॉग की बॉडी के अंदर जो भी सिम्टम्स नजर आ रहे हैं उनके बेस पे। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये जो चार तरह के worms है ना, डॉग की ना पूरी लाइफ के अंदर ना उसको परेशान करके रखेंगे। तो तभी मैं चिल्लाता रहता हूँ, बोलता रहता हूँ यूट्यूब के ऊपर, Instagram के ऊपर कि भाई डिवॉर्मिंग टाइम पे करो, वैक्सीनेशन टाइम पे करो। डिवॉर्मिंग करोगे तभी आपका डॉग हेल्दी रहेगा, अच्छे से खाएगा पिएगा, उसकी ग्रोथ होगी। बिकॉज कई बार तो क्या होता है, अगर worms एक्सेसिव मात्रा में प्रेजेंट है ना डॉग की बॉडी के अंदर, तो उसकी जो ग्रोथ को ही रोक देते हैं, यानी उसको बढ़ने ही नहीं देते आगे, क्योंकि वो जो खाना जो खाता है वो सारा का सारा वही खा जाते हैं, एब्जॉर्ब तो कुछ होता ही नहीं है ना उसको। तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं आशा यही करूंगा आज मैंने जो भी आपको नॉलेज देने की कोशिश की है आप तक अच्छे से पहुंच गई होगी, आपको समझ में भी आ गया होगा कि जो the pet vision चैनल है आपके dogs और cats के ऊपर काम करता है, और आई थिंक आपको ये सभी बातें क्लियर भी होगी होगी। लेकिन फिर भी कई बार क्या होता है कि देखो इंसान तो यार पुतला होता है गलतियों का, क्या होता है मैं मेनली जो कुछ ना कुछ तो डाउट रह ही जाता है हमारे पास, ठीक है, हमारे दिमाग के अंदर। तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे कमेंट कीजिए। अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया तो वहां पे कर लीजिए, क्योंकि वहां पे भी मैं लाइव सेशन करता रहता हूं, लाइव आता रहता हूं, आपसे बात करेंगे, हम इंटरेक्ट करेंगे। अगर आपका कोई डाउट है, अगर आपके डॉग के साथ कोई प्रॉब्लम है तो मुझे Instagram पे मैसेज कीजिए, वहां पे हम बातें भी करेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।